अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। BRIDGE COURSE TEST NO 3, standard 8th, subject English. Children, this is your third and last test of bridge course and you will get a 15 marks for it. इससे पहले आपके दो test हो चुके हैं, ये आपका लास्ट test है BRIDGE COURSE का। बच्चों, मैं आज आपको ENGLISH के पेपर के लिए बस GUIDELINE प्रोवाइड करूँगी। इस हिसाब से आपको समझकर ख़ुद ही पेपर सॉल्व करना है। पेपर बहुत ही आसान है अगर आपने टेम्पलेट हल किए हो तो। जितने भी टेम्पलेट, जितनी भी एक्टिविटी कराई गई है BRIDGE COURSE की, पेपर उसी के बेस पर आया हुआ है। कोई एक भी क्वेश्चन बाहर से या एक्स्ट्रा में नहीं पूछा गया है। जितनी भी एक्टिविटी आपको कराई गई है उसी BRIDGE COURSE की एक्टिविटीज़ में से ही क्वेश्चंस यहाँ पर दिए गए हैं। सो लेट्स स्टार्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Question number 1, use a prefix और suffix to make a new word out of the word in brackets. Compare the sentence with it. Students, आपको टेम्पलेट नंबर 37 में सफिक्सेस और प्रीफिक्सेस समझाए जा चुके हैं। इस चैनल पर भी उसकी वीडियो मौजूद है। स्टैंडर्ड 8 एक्टिविटी नंबर 37 अगर आप डालोगे तो आपको मिल जाएगी, या आप वीडियोस में चेक भी कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर 1 हमारा है आई से इट्स डैश और ब्रैकेट है पॉसिबल। तो अब पॉसिबल को हम क्या यूज़ करके नया वर्ड बना सकते हैं? सफिक्स या प्रीफिक्स, जो सेंटेंस में वो वर्ड करेक्टली बैठे, ऐसा हमको वो वर्ड बनाना है। आई से इट्स अगर हम लगाते हैं I am इम तो वो हो जाता है इम्पॉसिबल। आई से इट्स इम्पॉसिबल, समझे? मैं ये कहता हूँ कि ये इम्पॉसिबल है, नामुमकिन है। तो प्रीफिक्स यानी कि पहले लगाए जाने वाले वर्ड्स और सफिक्स यानी बाद में लगाए जाने वाले वर्ड। जैसे मैंने I am इम पहले लगा दिया तो ये हो गया प्रीफिक्स। इसी तरह से नीचे सफिक्स या प्रीफिक्स लगाकर आपको सेंटेंसेस कंप्लीट करने हैं। Now look at the next sentences. Number 2, I like this town, the people are very dash help. तो अब आप सोचिए कि क्या आएगा, सफिक्स या प्रीफिक्स, किस तरह से आप ये सेंटेंस कंप्लीट करोगे। Number 3, today's football match was very dash. Number 4, don't play with sharp knife, it is dash. क्या लगाओगे आप, प्रीफिक्स या सफिक्स? डेंजर को क्या लगा के आप सेंटेंस कंप्लीट करोगे। Number 5, it was very dash activity, bracket है जॉय। अब आप कोशिश कीजिए इसको सफिक्स और प्रीफिक्स लगाकर सेंटेंस को कंप्लीट करने की। अगर आपको कोई चीज़ में समझने में दुश्वारी हो रही है तो टेम्पलेट नंबर 37 जाई को ओपन कीजिए, वीडियो को समझिए सारे क्वेश्चन को, फिर ये सॉल्व कीजिए। और ये सारे सवालात उसमें मौजूद है विथ आंसर्स, तो आप उनको देखकर पहले प्रैक्टिस कीजिए, फिर ये क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए।
Question number two, answer the following questions. Number one, which things are required in a first aid box? आपको कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होती है फर्स्ट एड बॉक्स में? ये फर्स्ट एड बॉक्स के टेम्पलेट जो था, टेम्पलेट नंबर 35, उसकी वीडियो भी इस चैनल पर मौजूद है। अब ये फाइव मार्क्स के लिए है और ऊपर के जो फिल इन the blanks थे सफिक्स और प्रीफिक्स के, वो भी पाँच मार्क्स के लिए थे। अब सेकेंड देखिए, सेकेंड क्वेश्चन देखिए, how would you treat the following? आप इन्हें किस तरह से ट्रीट करोगे? अगर ऐसी कोई सिचुएशन आए तो कैसे ट्रीट करोगे? Number one, a person who feels faint, अगर कोई बेहोश हो रहा हो या चक्कर जैसा कुछ उसे गश खा रहा हो तो उसको किस तरह से ट्रीट करोगे? Number two, a person met with an accident, अगर किसी का एक्सीडेंट हो जाए। Number three, how would you treat a scraped knee, अगर किसी के घुटने पर खराशें आ जाए, जैसे घसड़ा जिसको बोलते हैं, ऐसा घिस जाए, तो घुटने को कैसे ट्रीट करोगे? तो बच्चों ये फर्स्ट एड की जो टेम्पलेट थी, टेम्पलेट नंबर थर्टी फाइव, उसको बहुत ही अच्छे से हमने सॉल्व किए थे कि फर्स्ट एड बॉक्स क्या है, किस तरह से वो मदद करता है पहले तिब्बी इमदाद देने के लिए, फौरी इमदाद देने के लिए। तो अगर मैं यहाँ पर आंसर्स आपको बता दूँ तो कोई मतलब ही नहीं बनता है कि आप पेपर को डायरेक्ट मेरे आंसर सुन के बस सॉल्व कर ले। तो पहले आप अगर नहीं समझ में आता है तो टेम्पलेट को देखो, समझो, फिर उसके बाद में आंसर्स लिखो। आंसर सारे वीडियो में मौजूद है जो मैं बता रही हूँ आपको। 37 एक्टिविटी और 35 नंबर की जो टेम्पलेट एक्टिविटी है उस, उसमें भी आंसर्स मौजूद है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर बता दूँ तो पेपर का तो कोई मतलब ही नहीं बनता ना, इसीलिए प्यारे बच्चों ध्यान दो, समझो, पहले समझो फिर उसके बाद में लिखो। अब हम बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपको यहाँ पर दिया हुआ है ग्राफ पहचानने के लिए क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि है फोर मार्क्स के लिए। Identify the names of different graphs, जो डिफरेंट ग्राफ्स दिए हुए हैं यहाँ पर उनको पहचानो और उनके नाम लिखो। नंबर फर्स्ट है percentage of people who buy classical music. अब यहाँ पर आपको ग्राफ बना के बताई हुई है। अब ये ग्राफ कौन से है, देखो बार की शक्ल में है ना, बिल्कुल ऐसे ग्रीन कलर का, ब्लू, ब्राउन, फिर बाद में ग्रीन है, फिर रेड कलर का है। तो ये क्या है, बार की शक्ल में, तो ये कौन सा है, बार ग्राफ है। नंबर टू देखो, A B C sales record. यहाँ पर ए बी सी कोई कंपनी या किसी का भी सेल्स रिकॉर्ड है। तो देखो नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, इस तरह से चारों जो सिमतें हैं, चारों पोजीशन के लिए यहाँ पर एक ग्राफ बना के बताई हुई है। अब वो ग्राफ को यहाँ पर वाई लाइन पर 2500, 5000, 7500 और 10,000 इस रेशो में रखा गया है। और डिफरेंट कलर्स से ब्लू, रेड, येलो और ग्रीन इस कलर से ईयर्स को आइडेंटिफाई किया है। जैसे ब्लू को 2013 से, रेड 2014, 2015 येलो, ग्रीन जो है 2016 है। तो इस तरह से यहाँ पर ईयर्स के साथ में यहाँ पर रेशियो है और नीचे साइड्स है, नॉर्थ, साउथ, वेस्ट और ईस्ट। तो यहाँ पर देखो ये कौन सी वाली ग्राफ है, हिस्टोग्राम। देखो मैंने यहाँ पे नाम भी शो कर दिए हूँ, बार ग्राफ और हिस्टोग्राम। अब नंबर थर्ड जो है वो causes of death in California 2000, जो कैलिफोर्निया में कुछ जो डेथ हुई थी उसके कॉजेस बताए गए हैं राउंड सर्कल शेप में। अब ये तो बहुत ही आसान है और ये आपने टेम्पलेट नंबर 32 में पढ़ चुके हो, तो ये आप खुद सॉल्व करोगे। और नंबर फोर्थ वाली जो है वो भी बहुत आसान है।
यहाँ
पर अर, ईयरली अर्निंग बताई हुई है जो कि लाइन की शक्ल में है, लाइंस के साथ यूज़ करके बनाई गई है। तो मैंने हिंट भी दे दी हूँ, लाइन के साथ यूज़ करके बनाई गई है। तो कौन सी ग्राफ होंगी ये आप समझ गए होंगे। तो आप ये यहाँ पर आंसर्स में number one, number two, number three और नंबर फोर की जगह पर आप ये लिखोगे। अब लास्ट क्वेश्चन जो है वो वन मार्क के लिए है। Question number four, write any four important parts of a computer. Computer के जो चार इम्पोर्टेंट पार्ट्स है उसके बारे में लिखना है। उसके लिए आपको एक मार्क्स दिया हुआ है। अब ये तो इतना आसान है, आप पाँचवीं से पढ़ते आ रहे हो कंप्यूटर, और कुछ बच्चे तो प्राइमरी स्कूल से भी पढ़ते आ रहे हैं, और ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। और वैसे भी ये चीज़ आपने टेम्पलेट नंबर 31 में कर चुके हो। बहुत अच्छे से डेफिनेशन के साथ कंप्यूटर्स की बहुत सारी डिटेल इन्फॉर्मेशन उस टेम्पलेट में बताई गई थी। तो आपको मालूम होनी चाहिए कि हम जैसे कि कंप्यूटर की बहुत सी पार्ट्स को हम जानते हैं, तो उसके जो चार अहम पार्ट्स होंगे वो आपको लिखना है। के हिंट के लिए मैं दो बता देती हूँ, दो आप खुद लिखोगे, जैसे कि सीपीयू और कीबोर्ड। अब आपको समझ गया होगा कि पार्ट्स यानी कि हिस्से कैसे लिखने हैं, आगे के दो आप खुद लिखेंगे। I hope कि आपको अच्छे से समझ गया होगा, लेकिन मैं उम्मीद करती हूँ
सिर्फ आंसर्स लिखने की तरफ तवज्जो ना दें, बल्कि पहले समझे, सारे कॉन्सेप्ट को क्लियर करें, फिर आप खुद ही इतने ज़हीन हो कि इस पेपर को तो आप चुटकियों में सॉल्व कर सकते हो। लेकिन आप पहले अपना जहन को एक्टिव रखो, कॉन्सेप्ट को समझो, फिर लिखो। तो बच्चों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो जल्दी से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।